आप पंडित जी हो न? नहीं बेटा, मैं पंडित नहीं हूँ. लगता है आप खल्ट जगह आगया हो. यह गलड जगह है? नहीं, जगह है तो सही है. आप खल्ती से आगया हो. मंदिर अगली वाली गली में है. यह क्या है फिर? यह मस्जिद है अल्ला का दर्बार है यहां क्यों होता है जैसे मंदिर में आप बगवान की पूजा करते हो वैसे ही मस्जिद में अल्ला की अबादत करते हैं आप कौन हो मैं यहां का मौलवी हूँ मौलवी मतलब जिसे मंदिर में पंडित होते हैं वैसे मस्जीद में मौल भी होते हैं तो आप दोनों सेम हो हाँ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं आज मेरे दादाजी की बोर्सी है आप फ्लीज यह खाना का लीजी मैं क्यों? क्योंकि आप मस्जीद के पंडित हो ना नहीं बेटा, ये खाना मेरें लिए नहीं है पता है, ये खाना दादाजी केसे के लिए है आप ये खाना इदर खाओगे, उन्हें वाः बटर्चिकन में लेगा उन्हें एक साल से कुछिनी कहाई, अप प्लीज ये खाना का लीजे पेटा तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते हैं मैं गया था मैंने बॉट ढूंडा मा कोई भी नहीं था पेटा जो काम पंडित कर सकता है वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इने तो कहा कि आप दो मुसेम हो खाना ही तो खाना है इसमें लड़ू भी है अर्या आप आप समझ क्यों नहीं रहो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग है आप अल्ला के नाम पे खा सकते है फर्ज करो मैंने खा लिया फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो आप क्या पंडित जी से कम पावर्फुल हो तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता यहां नहीं क्यों मंदर और मजजित में क्या फर्क है तुम किस भगवान को मानते हो शेव जी तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या नहीं ना यही फर्क भगवान और अल्ला में है लेकिन मम्मी कहती है कि सारे भगवान से मैं वैसे अल्ला कितने है अल्ला कितने अल्ला तो इखी है बिटा तो आप इतने शौर के सो कि भगवान और अल्ला से अमी है जैसे मेरा नाम राहुल है मम्य मेरे को टिककू बुलाती है पापा मेरे को रौकी बुलाते है मेरे दोस मेरे को राहू बुलाते है लेकिन होतों में ही की राहूल वैसे ही शिवजी, अल्ला, हनुमान सब सेमी है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते है अल्ला से मस्जिद में मिलते है नहीं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं इस सड़क पे, मॉल में, सबजी बजार में, मंदर में भी तो फिर मज़ुद में भवान क्यों नहीं मल सकते हैं? वैसे अगर मैं अल्ला से कुछ मांगना चाहू, क्या वो मेरी बात सुनेंगे? बिल्कुल, बिल्कुल सुनेगे तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तल्यार है, तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं? काउन सा लड़्डू है? मेरे दादाजी बिया मशे लड़्डू से ही शुरू करते हैं सब को स्लूम अपी दे भगवराएं और ये दक्षना नहीं बेटा, ये किसी घरीब को दे देना ओके, बाए उम्र जैनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भूली आँखों में दिखाए कोश भी भरे दिलों में नांधेरों का निशा हो सर्मजर में बश्र में मौला ते आही दुबाहों इश्मर अल्गा ते रो हलो हाँ पूजा, मैं पंद्राभीस मिट लेट हो जाओंगी तुम पेशन को सलाई चड़ा दो, मैं अभी आती हूँ, ओके? पंद्रित जी ने क्या कहा? बिस्मिल्लाइर, रह्मान, निर्रहीब राहु, तुम कहा गए थी? दाजा जी को खाना के लाने फिर्ष ये हुआ प्रेष y दिए